सब्सक्राइब गुद मोरिंग फ्रेंट्स वेलकम वन्स अगें तो निफ्टी अनलीजिस फ्रॉम ट्रेडिंग फ्याइब डॉटीन आज है फिफ नॉवेंबर टुटाउजन ट्वेंटी थर्जड़ है सुबह के आड़ बच कर 32 मिनिट्स हो रहे थर्जड़ है वीकली एक्स हमने देखा वहां पर यूएस में काउंटिंग शुरू है अभी कुछी वक्त में फाइनल रिजर्ट्स भी आ जाएंगे जो बिड़न वो ट्रम के आगे इस समय चल रहे है यूएस मार्केट काफी तेजी में दिखाई दे रहे सबसे पहले कल के आनलीसिस का क्विकली रिव यह 5 मिनिट का निफ्टी इंडेक्स का चार्ट है जैसे कि आप देख पार है निफ्टी इंडेक्स ओपन हुआ ओपन होता ही ब्रेक आउट लेवल ब्रेक होने के बाद परस टार्गेट यहाँ पर 11,853 अचिवड हुआ सेकेंड टार्गेट 11,871 यह भी आपर अचिवड ब्रेक्स परड़ लेख मिली, इस ने दो बाद सपोर्टि टेस्ट खीत ठीक emba फरेट इसने सेकेंड टार्गेट को यह जबर्दस फाल ऑगा हुआ और ब्रेक्डाउन लेवल बौने के बाद एक्जै Contrary पर्स टार्गेट चार्गेट के पास इसमेर नहीं सापोर्ट लेकर पर प्रॉपिट बन सकता था यह था कल के आनलिसिस का एक क्विक्ली रेविव लोबल मार्केट के आलाद देख लेते हैं कल अमेरिकी बाजार में शांदार तीजी देखने को भी नास्डेक 430 पॉइंट के बड़त के साथ बंद हुआ यूरोपियन बाकेट भी देखे तो ला अगबग एशिया यी बाजार सभी हरे निशान में ट्रेड कर रहे हैं डाव फिचर भी देखे तो हलकी सी बड़त इस समय दिखा रहा है तो और अग्लोबल मार्केट से इस समय पॉजिटिव संकेदार है चलते निफ्टी के चार्ट के ऊपर विक्ली चार्ट से शुरू कर अभी खतम नहीं हुआ है तो इसके ऊपर अगर निफ्टी इंडेक्स चला जाता है आज SDX निफ्टी 150 पॉइंट के बड़त के साथ ट्रेड कर रहा है तो हो सकता है यहां पर भी extreme gap of opening देखने हैं मिले तो as per weekly chart 12,283 के पास next resistance का level आ रहा है जहां से यह past में हमने fall यहां से द scenario है इससे पहले एक shorter time frame आदा daily chart उसमें देख लेते हैं कहां पर resistance के level आगा है अभी यहां पर हमने दो type देखे थे bullish pattern bearish to bullish pattern एक तो हमने early chart में देखा था double bottom formation यहां पर देखा था rising bottom उससे कह सकते हैं और इसके बाद तेजी देखी थी और यहां पर daily chart में अगर इसे बाहर चा reward bar reversal pattern यानि previous bar का high low close के उपर यह current candle का high low और close है अभी इसके बाद हमने कल भी यहां पर जबरदस एक bullish candle यहां पर बनते हुए देखा है तो अगर हम यहां पर यह swing low high को पकड़ के यहां पर फीबोना सी extension level को draw करें यह low तो हम देख सकते हैं यहां पर यह जो level है अभी यहां से अगर यह ऊपर की तरफ जाता है तो पहला तो 12,000 के पास इसको hurdle face करना होगा अगर 12,000 break होता है तो 12,000 153 के पास next resistance का level होगा तो इन levels के according आप अपना position यहां पर बना सकते हैं तो यह daily और weekly chart का scenario है इस समय नीचे support होगा 11,750 का जो कि यह 20MA का pink line है यह support का का काम करेगा और early chart पर चलते हैं आज के लिए intraday levels देखते हैं क्या हो सकती है निफ्टी हो सकता है gap up extreme gap up open हो तो यह जो level है around pivot point का R1 के level के पास हम देख सकते है past में आपर ही एक resistance phase करके निफ्टी ने एक fall दिखा है तो 11,973 के ऊपर अगर sustain करता है तो ही intraday के लिए हम buy position बना सकते हैं और तब 12,017 यह हमारा second target होगा अगर extreme gap up open होता है तो wait and watch करें का फिर इसकी साबित होगा gap up opening में trade करने के लिए नए लोगों के लिए तो यहाँ पर wait and watch करें जब फिर से एक बार यह breakout level को break करेगा तब यहाँ पर entry हम लेने के लिए देख सकते हैं और अगर towards south की तरफ हता है तो pivot point के नीचे 11,864 के नीचे अगर sustain करता है तो ही intraday के लिए हम यहाँ पर short position मना सकते हैं और तभी हमारा first target होगा 11,844 यह हमारा first target होगा और second target होगा 11,818 यह हमारा second target होगा तो यह आज के लिए nifty के intraday levels अगर आपको यह video analysis अच्छा लगाओ तो like, share, comment ज़रूर करें और subscribe करना अबूले, so thank you very much and happy training